हेलो गाइस, स्वागत है आपका citizen z चैनल पर। और आज आप देखने वाले हो 2022 में आई underrated Australian horror thriller movie Beaten to Death का breakdown, जिसके राइटर डायरेक्टर हैं सैम कर्टन। इस मूवी के बारे में बस इतना बोलूंगा कि ये सीधे सीधे ब्रूटल है, इतनी ब्रूटल है कि आपको ही दर्द होने लग जाएगा। तो चलिए अब ज़्यादा देर ना करते हुए जल्दी से स्टोरी स्टार्ट करते हैं। मूवी के स्टार्ट में हम देखते हैं जैक नाम के आदमी को, जो काफी बुरी हालत में खून से लथपथ बस चलता जा रहा था। इसका ये हाल कैसे हुआ वो जानने के लिए हमें जाना पड़ेगा दो दिन पीछे, जब रिकी नाम का एक हट्टा कट्टा आदमी अपने दूर दराज खंडर जैसे घर में इसे बेरहमी से पीट रहा था। जैक को अधमरा करने के बाद वो उसका गला दबाकर उसे जान से मार रहा था। वो तो जैक ने हिम्मत करके पास पड़ी एक बॉटल उठाई और उसे रिकी के सर पे नहीं मारा, बल्कि पहले बॉटल को फोड़ा, फिर उसे घुसा दिया रिकी के गले में, जिससे रिकी मौके पर ही मारा गया और जैक की जान बच पाई। इसी से आप समझ जाओ कि नौसिखियों वाली हरकतें इसमें देखने को नहीं मिलने वाली। और आमतौर पर जहां पर एक मूवी खत्म होती है ये वहां से शुरू हो रही है, तो कोई रेगुलर मूवी ये नहीं होने वाली। अब खुद को समेट कर जैक जल्दी से रूम के बाहर जाता है अपनी वाइफ रेचल के पास, लेकिन रेचल ऑलरेडी मर चुकी थी। उसके सर से काफी खून बह रहा था। उसे जगाने में जैक ने पूरी जी जान लगा दी, लेकिन अफसोस वो नहीं जागी। अब अपनी वाइफ को वहां से निकालने के लिए जैक को मदद चाहिए थी, इसलिए वो बाहर खड़ी कार की चाबी ढूंढने लगा, जो ना तो रिकी की जेब में थी और ना ही कार में। तो आखिर में जैक को पैदल ही वहां से भागना पड़ा। इसके बाद हमें एक कट सीन दिखाया जाता है थोड़ी आगे का, जब और भी ज्यादा बुरी हालत में आंखों पे पट्टी बांधे हुए जैक कहीं पर बेहोश पड़ा था। सूरज के उगने से वो जागा और सूरज की हेल्प से उसने डायरेक्शन का पता लगाया। इससे साफ हो गया कि आगे इसका हाल और ज्यादा वर्स होगा और ये शॉट तारीफ के लायक है। खैर हम वापस आते हैं पास्ट में। भागते हुए जैक एक घर तक पहुंचा जिसके बाहर एक कुत्ता बंधा हुआ था। इस घर में रहता है नेड अपनी बीमार माँ के साथ, और ये जगह एकदम वीरान है, आसपास कोई बसावट है ही नहीं। जैक और रेचल यहाँ पर कैसे फंसे वो जानना भी अभी बाकी है। अब जैक नेड को सब कुछ बता देता है तो नेड उसे ले जाता है अपने घर में। अंदर जाते ही जैक ने थोड़ा पानी पिया और तभी नेड ले आया एक राइफल। जैक को लगा कि वो तो गया, पर राइफल वो लाया था सेफ्टी के लिए। जैक जो सब बता रहा है अगर वो सच है तो राइफल की जरूरत पड़ सकती है। वो दोनों नेड के ट्रक में बैठकर निकल गए और रास्ते में जैक को वो दिन याद आ रहा था जब ये पहली बार अपनी वाइफ से मिला था। ऐसे ही दोनों उस घर तक पहुंचे तो जैक को ट्रक में छोड़कर नेड अकेला अंदर गया चेक करने, पर जैक ज्यादा देर तक ट्रक में नहीं बैठ पाया। अंदर उसकी वाइफ की लाश जो थी, वो अंदर गया तो उसने देखा कि नेड रिकी की बॉडी के पास बैठकर रो रहा था और ये देखकर जैक की सांसें रुक गई। रिकी नेड का छोटा भाई था जिसकी मौत का बदला अब नेड लेगा। ये सुनते ही जैक जल्दी से वहां से भागने लगा, लेकिन नेड ने उसका पीछा नहीं छोड़ा। ट्रक लेकर वो भी उसके पीछे लग गया।
ऐसे तो बचना इम्पॉसिबल था, इसलिए नेड को चकमा देकर जैक घास के बीच में छुप गया। अब वो नजर में नहीं आ रहा था, लेकिन इसका इलाज भी नेड के पास मौजूद था। वो रैंडमली घास में ट्रक घुमाने लगा ताकि जैक कुचला जाए, और वो जैक के काफी पास भी आ गया था, इसलिए ना चाहते हुए भी जैक को फिर से भागना पड़ा। पर इस बार भागते हुए वो फंस गया कीचड़ में, जिस वजह से नेड को कोई खास मेहनत नहीं करनी पड़ी। नेड ने उसे पीट पीट कर शांत किया, फिर उसे लेकर पहुंचा वापस उसी घर में। उसने जैक को एक चेयर पर बांध दिया, फिर रेचल की लाश को उसके सामने लाकर रख दिया ताकि वो आखिरी बार अच्छे से अपनी वाइफ को देख ले, क्योंकि आगे जो ये करेगा उसके बाद जैक कभी कुछ भी नहीं देख पाएगा। नेड ने एक चाकू लिया और उसे जैक की आंख में घुसाकर उसकी आंख बाहर निकाल ली। आंख निकलते ही जैक की पूरी बॉडी तड़पने लगी, यहाँ तक कि उसे उल्टी भी हो गई। आखिरी चीज जो जैक देख पाया वो था नेड, क्योंकि फिर उसने दूसरी आंख भी फोड़कर निकाल ली। अब जैक पूरी तरह अंधेरे में खो चुका था, आसपास क्या हो रहा है उसे कोई आइडिया नहीं। अचानक से वो पूरी तरह लाचार हो गया और जो दर्द उसे हो रहा था उसे तो हम इमेजिन भी नहीं कर सकते। ऊपर से नेड रुकने का नाम ही नहीं ले रहा था। नेड ने उसके दोनों हाथों में कील ठोक कर उसे दीवार से पिन कर दिया ताकि ये भागे ना। इसके बाद हमें एक और कट सीन दिखाया जाता है जिसमें जैक एक लकड़ी के सहारे उस वीरान जमीन पर आगे बढ़ रहा था। अब हम ये तो समझ गए कि इसकी आंख पर पट्टी क्यों बंधी है। हमारे लिए तो दिन में चमचमाती हुई धूप निकली हुई है, लेकिन जैक के लिए काली रात थी। उसे कोई आइडिया नहीं आगे खाई है, पत्थर है या क्या है। वो बस लकड़ी के सहारे चलता जा रहा था क्योंकि और कोई ऑप्शन था ही नहीं। या तो चलता रहे भले ही भटकता रहे, या तो एक जगह बैठकर भूख प्यास से मर जाए। रुकना वो इसलिए नहीं चाहता क्योंकि उसके माँ बाप भी हैं। अगर मर भी गया तब भी इसके माँ बाप यही सोचेंगे कि पता नहीं कहाँ चला गया। वो पूरी जिंदगी इसी आस में रहेंगे कि एक ना एक दिन वापस आएगा, जबकि इसे जानवर खा चुके होंगे। और इसके अलावा इसे अपनी वाइफ की बॉडी को घर लेकर जाना है। यही सब चीजें इसे रुकने नहीं दे रही, जबकि बॉडी तो इसकी काफी पहले बेजान हो चुकी थी। ये खुद को पुश कर रहा है। कुछ देर पहले तक सब कुछ देख पा रहा था, अब अचानक से इसे पता ही नहीं कि क्या करे। मर जाना इसके लिए सबसे इजी ऑप्शन है, लेकिन इजी ऑप्शन ये नहीं ले रहा। भले ही इसका सब कुछ खत्म क्यों ना हो गया हो, पर जो बाकी लाइफ्स इसके साथ जुड़ी है उनके लिए ये खुद को धकेल रहा है। ऐसे चलते चलते आखिरकार उसे एक साथी मिला, वो था नेड का डॉग। उसके साथ बातें करते हुए वो एक फेंस तक पहुंच गया, यानी आगे कोई रहता है। पर उसने ध्यान ही नहीं दिया कि तब तक डॉग उसके पास से जा चुका था। यह एहसास होते ही वो फूट फूट कर रोने लगा क्योंकि वो फिर से अकेला रह गया। इसके बाद हम आते हैं फिर से पास्ट में, जब जैक को दीवार से पिन करके नेड बाहर गड्ढा खोद रहा था और ऐसे लटके लटके जैक के हाथ फट गए और वो अपने आप फ्री हो गया। अब भी वो दर्द से तड़प रहा था, फिर भी हिम्मत करके आगे सरकता रहा और ऐसे ही पहुंच गया राइफल तक। दर्द इतना था कि उसने एक बार को सोचा कि खुद को मार के ये सब खत्म करता हूँ, लेकिन फैमिली का सोचकर वो रुक गया। उसे कैसे भी करके वहां से निकलना था तो राइफल लेकर वो सीधा भागने लगा, पर नेड भी बड़े आराम से उसे देख रहा था। वो जैक के पीछे गया तो जैक और ज्यादा पैनिक करने लगा। उसके लिए तो अंधेरा ही था, इसलिए वो वैसे भी गिरता पड़ता हुआ आगे बढ़ रहा था। ऊपर से नेड उसके साथ खेलने लगा तो गुस्से में जैक ने सारी गोलियां चलाकर राइफल खाली कर दी और जैसे ही गोलियां खत्म हुई नेड आकर उसे बांध कर घसीटते हुए वापस ले गया।
नेड जैक और रेचल के लिए ही गड्ढा खोद रहा था, पर अब उसे ये भी नहीं करना। गड्ढा वो खुदवाएगा खुद जैक से। डरा धमका कर तो ये काम करवा नहीं सकता, क्योंकि मार तो वैसे भी देगा, तो ये तो बोल ही नहीं सकता कि गड्ढा खोद वरना मार दूंगा। इसके लिए उसके पास एक और रास्ता था। उसने जैक को वो दिया जिसकी उसे सबसे ज्यादा जरूरत थी, एक आस। नेड ने ये तो साफ साफ बोल दिया कि गड्ढा खोदने के बाद मैं तुझे मार दूंगा, वो तो होगा ही, पर अगर तू गड्ढा खोदेगा तो मैं तेरे घर वालों के पास ये खबर पहुंचा दूंगा कि तू मर चुका है, ताकि वो झूठी उम्मीद में ना रहे। इस सौदे की गहराई देख रहे हो, आदमी को मरना तो है ही, ये बात वो भी जानता है, पर अगर खुद की कब्र खोदने के बदले थोड़ा सा दिलासा भी उसे मिल रहा है तो वो भी लेने को वो तैयार है। वो कहते हैं ना, मरता क्या ना करता। हम जानते हैं कि नेड इसके मरने की खबर इसकी फैमिली को किसी भी हाल में नहीं दे सकता, क्योंकि अगर जांच पड़ताल हुई तो ये खुद फंस जाएगा। तो ये सिर्फ एक झूठा लालच है, लेकिन मरने वाले के लिए एक बहुत बड़ी आस है। जैक ने ये ऑफर ले लिया। बिना कुछ दिखाई दिए उसने खुद अपनी कब्र खोदी और आप इसकी हालत देखो। हमारी आंख में अगर जरा सी हवा भी लग जाए तो हमारी जान निकल जाती है, और आप इसकी आंख के घाव देखो, मिट्टी से भर चुके हैं। दर्द वाली जो लाइन होती है वो ये पार कर चुका है। अब उसका अंत आ चुका था, इसलिए वो आखिरी बार नेड से बात करता है और बोलता है कि मुझसे गलती हो गई, मुझे तेरे भाई को नहीं मारना चाहिए था, पर मेरी वाइफ भी तो मर चुकी है, तो ये मत कर, हम दोनों को कहीं दूर ले जाकर रोड पर फेंक दे, मेरी तो आंखें भी नहीं बची तो मैं तेरा कुछ भी नहीं बिगाड़ पाऊंगा। मुझसे गलती हुई जिसकी मैंने क्या कीमत चुकाई है वो तेरे सामने है, अब मुझे मेरी वाइफ को घर ले जाने दे, बस इतनी दया कर दे। जैक अपने दिल की बात उसके सामने रख रहा था, पर नेड के पास दिल था ही नहीं। बात के बीच में ही उसने रेचल की लाश को जैक के ऊपर फेंक दिया और फिर दोनों के ऊपर मिट्टी डालने लगा। जैक ने भी अपना अंत स्वीकार कर लिया। अब वो याद कर रहा था कि गलती क्या हुई। तो जैक और रेचल की लाइफ काफी डाउन चल रही थी क्योंकि इनके पास पैसे नहीं थे। लाइफ को बेहतर बनाने के लिए इन्होंने एक नया काम करने का फैसला किया। उसी काम के सिलसिले में ये पहुंचे थे रिकी के पास और वो काम था ड्रग्स बेचने का। रिकी ने दोनों के फोन लिए, फिर दोनों को अपनी कार में बैठाकर इनके चेहरों को कवर करके वो लेकर आया इस खंडर जैसे घर में, और यहीं से सारी दिक्कत स्टार्ट हुई। ये नए थे तो इन्हें पता ही नहीं था कि ड्रग्स का प्राइस क्या होगा। ये सिर्फ दस हजार लेकर आए थे, जबकि एक पैकेट ही ढाई लाख का था। पैकेट इन्होंने ले लिया, पर जब पैसे देने की बारी आई तो पैसे देखकर रिकी बौखला गया। ये इलीगल काम है, कोई आम शॉपिंग तो नहीं कि यहाँ पे बार्गेनिंग होगी। बस यहीं से गर्मा गर्मी शुरू हुई, जिससे जैक को बचना था क्योंकि उसकी वाइफ उसके साथ थी। जैक ने बोला कि हमारे पास इतने पैसे नहीं है तो तुम हमें जाने दो, पर इलीगल कामों में ऐसा नहीं होता। एक तो ये रिकी के अड्डे पर आए, फिर बिना कुछ लिए ही जा रहे हैं, तो इससे रिकी को शक हुआ कि कहीं ये कोई इन्फॉर्मर तो नहीं जो मेरी रिपोर्ट कर देंगे। इन्होंने एक के बाद एक प्रॉब्लम खुद ही अपने लिए खड़ी कर ली। जानकारी इन्हें थी नहीं और सीधा यहाँ पर आकर फंस गए। नया काम शुरू करने से पहले जो एक खुशी चेहरे पर होती है कि अब तो हमारी लाइफ बदल जाएगी, उसी खुशी के साथ ये आए थे, लेकिन अब वो खुशी चिंता में बदल गई क्योंकि रिकी इन्हें जाने नहीं देगा।
जैक को खुद से ज़्यादा रेचल की चिंता थी, क्योंकि सभी गलतियों में से सबसे बड़ी गलती उसे यही लग रही थी कि वो रेचल को भी साथ लेकर आया। वो रिकी को शांत कर रहा था, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। रिकी ने उसे पकड़ लिया। रेचल उसे छुड़ाने आई तो रिकी ने उसे धक्का दे दिया और उसका सर पीछे जाकर लगा, जिससे वो मौके पर ही मारी गई। फिर जैक को रूम में ले जाकर रिकी ने उसे पीटना शुरू किया और कुछ इस तरह हम आ गए मूवी के स्टार्ट पर। फिर जैक ने रिकी को मारा और आगे जो कुछ हुआ वो हमने देख लिया। अब जैक को ज़िंदा दफनाकर नेड अपने घर जा चुका, लेकिन जैक ने अब भी हार नहीं मानी। हाथ पैर मारकर वो मिट्टी से बाहर आने में कामयाब हो गया। उसने फिर से चलना शुरू किया और चलते हुए वो पहुँच गया नेड के घर तक। ये उसे पता चला कुत्ते के भौंकने से और शावर की आवाज़ से पता चला कि नेड अंदर नहा रहा है। जैक बड़े आराम से अंदर गया और अंदर थोड़ी छानबीन करने पर उसे मिल गया एक चाकू, जिसे लेकर वो बाथरूम में पहुँचा और उससे लगातार स्टैब करके उसने नेड को जान से मार डाला। तब जाकर उसने चैन की सांस ली। घर में कोई फोन नहीं था, इसलिए जैक को फिर से आगे बढ़ना होगा। पर सबसे पहले उसने हाथ धोए, लेकिन आँख वाले घाव को साफ़ करने की हिम्मत उसमें नहीं थी, इसलिए पास में जो कपड़ा पड़ा था वही उसने आँखों पर बाँध लिया। फिर नेड की माँ को सॉरी बोला और इसके बाद उसने कुत्ते को फ्री करके भगा दिया। कुछ इस तरह ये कुत्ता इसे आगे जाकर दोबारा मिलेगा। अब हम आते हैं प्रेजेंट में, जब सर्दी, गर्मी, भूख, प्यास, अकेलेपन से लड़ते हुए ये चलता रहा और फाइनली पहुँचा एक फेंस तक। फेंस के सहारे ये रोड तक पहुँच गया, जिसपे चलते चलते आगे इसे मिला एक गेट। गेट खोलकर ये और आगे बढ़ा तो सामने से आ रहा एक ट्रक इसे देखकर रुक गया। उस ट्रक में था नेड का डॉग और साथ में एंडी नाम का आदमी। उसने जैक को ट्रक में डाला और फिर वो उसे लेकर चल दिया। जैक की हिम्मत रंग लाई। इतने दिनों तक हार ना मानने की वजह से वो हॉस्पिटल पहुँचा, जहाँ पर उसका इलाज किया गया और अब वो एकदम ठीक है। काश मैं ऐसा कह पाता। जैक इस सब के सपने ले रहा था, जबकि असल में एंडी उसे लेकर आया उसी खंडर वाले घर पे, क्योंकि ये सबसे बड़ा भाई है, नेड और रिकी से बड़ा। जैक को लग रहा था कि वो घर पहुँच गया, इतनी परेशानियों के बाद लाइफ ठीक हो गई, लेकिन वो सब सिर्फ़ उसके दिमाग में चल रहा था। असल में एंडी ने तो उसे चीर कर उसकी आंतें बाहर निकाल दी। इसके बाद उसे पीटने लगा और इसी के साथ ये मूवी होती है खत्म। नो हैप्पी एंडिंग। स्टार्टिंग में ही बोला था मूवी सीधे सीधे ब्रूटल है। ऑस्ट्रेलियन सिनेमा की यही खास बात है, ऐसी मूवीज़ वहाँ पर कई हैं। सिनेमैटिक तरीके से अगर आप देखो तो ये बहुत हाई लेवल पर थी और अगर स्टोरी वाइज देखो तो भी बहुत सही थी। थोड़ी बहुत wolf creek के जैसी थी, पर ना तो किसी आम मूवी की तरह स्टार्ट हुई और ना ही खत्म हुई। स्टार्टिंग में ही कई हिंट मिल गए थे कि मूवी में काफी कुछ बुरा होगा। थॉमस रोच ने काफी अच्छा काम किया, जहाँ बेचारा बनना था वहाँ बेचारे लगे और अगले ही पल जब हिम्मत वाला बनना था तो उसमें भी कोई कमी नहीं छोड़ी। हालाँकि ज्यादातर शूटिंग में थॉमस कुछ देख ही नहीं पाए थे, उनके फेस पर जो मेकअप था उससे दोनों आँखें कवर थी, तो उन्हें सच में बिना आँखों के ही शूटिंग करनी पड़ी थी, बल्कि पूरा दिन वो अंधेरे में ही बिताते थे। बाकी एक्टर्स और क्रू का उन्हें कुछ पता ही नहीं होता था। और थॉमस के पास एक स्पेशल काबिलियत है जब मन चाहे उल्टी करने की, जिसका एक डेमो हमने फिल्म के अंदर देखा।
जो एक खतरनाक शॉट सन वाला हमने देखा था वो एकदम रियल था, यानी कैमरा से ही लिया गया था। उसकी इंस्पिरेशन ली गई थी T H X one one three eight की एंडिंग से। बाकी आप बताइए आपको ये मूवी कैसी लगी, इसे देखकर आपको और कौन सी मूवी याद आई, कमेंट करके बता देना। वीडियो पसंद आई तो लाइक करना और ऐसी और इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर सेट कर लो ताकि नोटिफिकेशन आपको गलती करने से रोक सके। और ज़्यादा कनेक्टेड रहने के लिए आप मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हो, वहाँ आपको बहुत कुछ जानने के लिए मिल जाएगा और साथ ही बाकी जगहों पर भी जिनके लिंक्स आपको मिल जाएंगे नीचे। मैं आपसे मिलूंगा अगली वीडियो में, तब तक के लिए सबको बाय।